नमस्कार, बोलते तारे आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं सोनाली ठाकुर। ज्योतिष शास्त्र में rashifal के माध्यम से विभिन्न कालखंडों के बारे में भविष्यवाणी की जाती है। rashifal रोजाना के भविष्य का कथन करता है जो ग्रह नक्षत्रों की चाल पर निर्भर होता है। बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद ग्रहण करने से स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। बारह राशि के जातकों का rashifal आपको बताएंगे। उससे पहले क्या आपको पता है कि ज्योतिष शास्त्र के मुताबिक जीवन में जन्म तिथि और ग्रहों की दशा का विशेष महत्व होता है। हर दिन का अपना एक अलग महत्व होता है। गुरुवार के दिन जन्म लेने वाले जातकों को भगवान विष्णु और मां लक्ष्मी की विशेष कृपा मिलती है। बेटियों के लिए यह दिन और भी खास होता है। जीवन में विशेष सम्मान प्राप्त करती है। इन्हें मीठा खाना बहुत पसंद होता है। लेकिन अगर आपका गुरुवार खराब है तो क्या आपको उसके लक्षण पता है? क्या आपको पता है उसका उपाय क्या होता है? चलिए आज आपको बताती हूँ। पहले आपको बताती हूँ गुरु खराब होने के क्या कुछ लक्षण हैं। शिक्षा और ज्ञान प्राप्ति में बाधा, काल्पनिक दुनिया में खोए रहना, शिक्षा या गुरु अच्छे नहीं मिलते, सही गलत चुनने की क्षमता घट जाती है, नैतिकता में कमी आ जाती है, ज्ञान का अहंकार हो जाना, पाचन ठीक से नहीं होता, नास्तिक हो जाना, गलत काम करने पर पछतावा ना होना। और चलिए अब आपको बताती हूँ कि गुरु को प्रसन्न करने के क्या कुछ उपाय हैं। पीला रंग भगवान बृहस्पति देव का है, इसलिए गुरु को जुड़ी पीली वस्तु जैसे सोना, हल्दी, चने की दाल, आम का केला आदि दान करें। ऐसे करने से बृहस्पति देव प्रसन्न होकर शुभ फल प्रदान करते हैं। अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति को उस स्थिति में लाना चाहते हैं तो गुरुवार के दिन व्रत रखने चाहिए। इस दिन पीले वस्त्र पहनना और बिना नमक का पीला भोजन करें। इस दिन मां लक्ष्मी और भगवान सत्यनारायण की पूजा करने से लाभ मिलता है। विवाह में अड़चने आ रही हो तो शुक्ल पक्ष के गुरुवार के दिन सोने में जड़ित पुखराज पहनना अच्छा होता है। इसे ज्योतिषी की सलाह के बाद पहने। अगर पुखराज नहीं पहन सकते हैं तो हल्दी की गांठ या केले की जड़ को पीले कपड़े में बांधकर दाहिनी भुजा या गले में लॉकेट बनाकर पहने। इससे गुरु ग्रह मजबूत होगा और विवाह में आने वाली बाधाएं दूर होंगी। आर्थिक स्थिति को मजबूत करने के लिए गुरुवार को गोमती चक्र, कौड़ी, केसर और हल्दी का टुकड़ा, इनमें से कोई एक चीज भी आप अपने पर्स में रख सकते हैं। ये वस्तु समृद्धि का कारक मानी गई है और इससे आपके पास पैसे की कमी नहीं आएगी। स्वास्थ्य संबंधी समस्या दूर करने के लिए बृहस्पतिवार के दिन केले के वृक्ष की पूजा के बाद भगवान सत्यनारायण की या बृहस्पतिवार की कथा सुनना भी बहुत अच्छा माना गया है। तो ये थे लक्षण और उपाय। और अब rashifal की बात करते हैं और शुरुआत करते हैं मेष राशि के साथ। अपने करियर को लेकर सतर्क होंगे और कुछ नया विचार मन में आएगा जिसको लेकर आशीर्वादी बनेंगे। इसको लेकर प्लानिंग भी कर सकते हैं जो आगे चलकर काम आएगा।
आपका शुभ रंग और अंक बता देती हूँ। आपका शुभ रंग सलेटी है और शुभ अंक दो है। और आप जानेंगे वृष राशि के जातकों के लिए दिन कैसा रहेगा। ऑफिस से काम का बोझ ज्यादा रहेगा जो आपको परेशान करेगा। आपका मन आपकी नौकरी से उठ सकता है और कुछ नया करने का विचार मन में आएगा। चलिए आपका शुभ रंग और अंक बता देती हूँ। आपका शुभ रंग नीला है और शुभ अंक आठ है। वृष के बाद मिथुन राशि की बात करते हैं। पत्नी के साथ संबंध मधुर बनेंगे तो वही प्रेमी जोड़ों के बीच कड़वाहट पैदा होगी। खर्चे बढ़ जाएंगे लेकिन मानसिक शांति का अनुभव होगा। और चलिए आपका शुभ रंग और अंक बता देती हूँ। आपका शुभ रंग संतरी है और शुभ अंक तीन है। चलिए अब बात करते हैं कर्क राशि की और जानेंगे कर्क राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। स्कूल में पढ़ रहे छात्रों को आज के दिन असफलता हाथ लग सकती है। आपके अध्यापक भी आपसे किसी बात को लेकर नाराज रहेंगे। चलिए आपका शुभ रंग और अंक बताती हूँ। आपका शुभ रंग भूरा है और शुभ अंक आठ है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब बात करते हैं सिंह राशि की। कहीं बाहर जाने का प्लान बनेगा लेकिन उसमें कुछ अड़चने भी आएगी। परिवार में किसी सदस्य की नौकरी भी लग सकती है। आपका शुभ रंग और अंक बता देती हूँ। आपका शुभ रंग सलेटी है और शुभ अंक चार है। चलिए अब कन्या राशि की बात करते हैं। दिन की शुरुआत में आलस छाया रहेगा लेकिन दोपहर तक आप सामान्य हो जाएंगे। किसी अनजान व्यक्ति के साथ आपसी कहासुनी हो सकती है लेकिन आप उस ओर ज्यादा ध्यान नहीं देंगे। चलिए आपका शुभ रंग और अंक बताती हूँ। आपका शुभ रंग आसमानी है और शुभ अंक पांच है। कन्या के बाद बात करेंगे तुला राशि की और जानेंगे तुला राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। घर का कोई व्यक्ति बीमार पड़ सकता है जिस कारण सभी को चिंता हो जाएगी। ऐसे में घबराने के बजाय संयम से काम लेंगे तो ज्यादा बेहतर रहेगा। शुभ रंग और अंक आपका बता देती हूँ। शुभ रंग हरा है और शुभ अंक नौ है। चलिए अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की और जानेंगे वृश्चिक राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन कैसा रहने वाला है। वैवाहिक जीवन में कोई संकट आ सकती है और आपका साथी आपकी किसी बात को लेकर आपसे नाराज भी रह सकता है। ऐसे में उनसे खुलकर बात करें। आपका शुभ रंग लाल है और शुभ अंक एक है। और अब बात करते हैं धनु राशि की। आज आपको अकेलापन महसूस होगा और जीवन सूना सा लगेगा। इसके लिए आपके किसी दोस्त से मिलिए और उनके साथ कहीं बाहर घूमने जाएं। चलिए आपका शुभ रंग और अंक बताती हूँ। आपका शुभ रंग नारंगी है और शुभ अंक दो है। चलिए मकर राशि की बात करते हैं। काम में अड़चन तो आएगी लेकिन ज्यादा देर तक नहीं टिकेगी। आप अपने सूझबूझ के साथ उससे निपट लेंगे। परिवार में आपके प्रति मान सम्मान भी बढ़ेगा। आपका शुभ रंग संतरी है और शुभ अंक तीन है। और चलिए अब कुंभ राशि के जातकों के लिए आज का दिन कैसा होता है ये बता देती हूँ। अपने पिता को लेकर चिंता में रहेंगे लेकिन किसी से कह नहीं पाएंगे। परिवार में किसी का व्यवहार भी आपको बुरा लग सकता है जो आपको मन ही मन उदास कर देगा। आपका शुभ रंग और अंक बताती हूँ। आपका शुभ रंग गुलाबी है, शुभ अंक सात है।
कुंभ के बाद अंतिम राशि मीन की बात करते हैं। व्यापार संबंधित यात्रा के योग बन सकते हैं, लेकिन आप उसमें जाने के इच्छुक नहीं होंगे। ऐसे में किसी बड़े के साथ इस पर विचार विमर्श अवश्य कर लें और फिर ही कोई निर्णय लें। आपका शुभ रंग और अंक बताती हूँ। आपका शुभ रंग पीला है और शुभ अंक छह है। चलिए बोलते तारे में फिलहाल इतना ही। अपना गुरु खराब ना होने दे, उपाय पर ध्यान दे और कल फिर हाजिर होंगी मैं rashifal के साथ और कोई नई समस्या जिससे आप परेशान हैं उसे उपाय आपको बताऊंगी। अगर आप चाहते हैं कि आपकी समस्या को हम और भी विस्तार से बताएं तो हमें कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर बताएं। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।